Hello and welcome. आज हम और एक टॉपिक डिस्कस करेंगे यूनिट थर्ड में सोशल इविल्स। इसमें आता है child abuse, child labour, female feticide, infanticide, drug addiction. तो आज हम डिस्कस करेंगे Child Abuse. ये Child Abuse क्या होता है, इससे पहले जो टॉपिक्स हमने डिस्कस करे हैं, अगर किसी ने वो वीडियोस नहीं देखे हैं प्लेलिस्ट में जाके आप सभी वीडियो चेक कर सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। Let us get started. Child abuse. ये Child Abuse क्या होता है? इस Child Abuse को हम कहते हैं चाइल्ड एंडेंजरमेंट और चाइल्ड मॉल ट्रीटमेंट। ये मॉल ट्रीटमेंट क्या होता है? किसी भी चाइल्ड के साथ सख्ती से पेश आना, चाइल्ड को मारना, नुकसान पहुंचाना, उसको हम कहते हैं मॉल ट्रीटमेंट। Child Abuse में क्या क्या आता है? Physical, emotional, sexual, psychological maltreatment और neglect of children specially by parent और केयर गिवर। एक चाइल्ड को physically, emotionally, sexually, psychologically harass करना, उस चीज़ को हम कहते हैं Child Abuse. तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने किस तरह इस कॉन्सेप्ट को डिफाइन किया है, ये Child Abuse क्या है? According to World Health Organization, physical, mental, emotional harassment of child or in the form of neglect of exploitation. तो neglect of exploitation क्या होता है? बच्चे की तरफ कम तवज्जो देना, to give little attention toward children, उस चीज़ को हम कहते हैं neglect of exploitation. तो ये भी Child Abuse में इंक्लूड होता है। अब हम बात करेंगे forms of abuse. First one, physical abuse. Physical abuse क्या होता है? Physical abuse means beating, kicking, slapping or corporal punishment to child at home or any other place called as physical abuse. तो बच्चे को अगर हम घर पे या किसी भी जगह पे मारेंगे वो फिजिकल अब्यूज़ में आता है। या कभी कभार पेरेंट्स अपने बच्चे को स्लैप करते हैं, वो भी Child Abuse है। या बच्चे को कोई पनिशमेंट देते हैं फिजिकली, वो भी Child Abuse है। अकॉर्डिंग टू एलाइस मिलर, इसने एक बुक लिखी है Child Abuse. इस बुक में एलाइस मिलर कहते हैं अगर हम एक बच्चे को बुरी तरीके से मारेंगे, फेस पे मारेंगे, that's also Child Abuse. इससे क्या होता है? चाइल्ड की इंटीग्रिटी और डिग्निटी पे असरात पड़ते हैं। अकॉर्डिंग टू हेनरी कैम्प, ये एक अमेरिकन पेडियाट्रिशियन था और इस पर्सन को फर्स्ट पर्सन माना जाता है जिन्होंने Child Abuse को आइडेंटिफाई किया है। Used the term battered child syndrome 1962, the term used for collection of injuries that young children sustain as a result of physical abuse. जो हेनरी कैम्प थे उसने और उसके कोलीग्स ने कुछ यंग चिल्ड्रन में इंजरीज पाई, तो वो कहते हैं उनका एक ही काज था, that was the result of physical abuse. तो यहाँ पे जो टर्म इस्तेमाल हुई Battered child syndrome, या यहाँ पे और एक टर्म है इंजरीज। यहाँ पे उनका कहना है उन्होंने यंग चिल्ड्रन में बिहेवियर में चेंजेस पाई, कुछ बच्चे एग्रेसिव रहते थे, एंगर स्टेट में रहते हैं, तो इसके पीछे जो एक ही वजूहात है that is physical abuse. अब अगर हम बात करेंगे sexual abuse, child sexual abuse refers to participation of child in sexual act aimed towards financial profit and sexual gratification. तो सेक्सुअल अब्यूज मीन्स बच्चे को सेक्सुअली हरास करना या बच्चे को मजबूर करना, सेक्सुअल एक्ट में पार्टिसिपेट करना, इसको हम सेक्सुअल अब्यूज कहते हैं। Psychological abuse, in 1995 American Professional Society on Abuse of Children defined it as, American Professional Society ने इस कॉन्सेप्ट को इस तरह डिफाइन किया है, बच्चे को धमकाना, बच्चे को एक्सप्लॉइट करना, बच्चे के साथ बुरी तरह से बिहेव करना, इसको हम कहते हैं psychological abuse. In 2013 American Psychiatric Association APA described it as verbal और symbolic acts. Verbal acts means अगर आप बच्चे को बच्चे को धमकाओगे या मुंह से ऐसा कुछ लफ्ज़ बोलोगे जिससे एक बच्चा डर जाए, उसको हम वर्बल एक्ट कहते हैं। सिंबॉलिक एक्ट्स मीन्स आपने अपने घरों में देखा ही होगा, कभी कभार पेरेंट्स गुस्सा हो जाते हैं बच्चे पे, तो फिर पेरेंट्स आंख से या मुंह पे या उनकी बॉडी लैंग्वेज जो होती है इस तरह एक्ट करते हैं, बच्चा डर जाता है, तो उस एक्ट को भी हम कहते हैं Child Abuse. अब यहाँ पे हम देखेंगे causes of child abuse. First one that's isolating and lack of support of family. Family का सपोर्ट ना होना, एक बच्चे को बच्चे को अलग रखना, ये भी एक वजूहात है। बहुत सारे फैमिलीज ऐसे भी होते हैं जिनकी कुछ फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं होती है, तो वो बच्चे के तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं दे पाते हैं, तो बच्चों में स्ट्रेस पैदा होता है, ये भी एक वजूहात बनता है। Lack of understanding about child development stages and behaviour, ये भी एक वजूहात है। तो कुछ बच्चों के पेरेंट्स जिनको मेंटल इलनेस होती है, तो वो भी एक वजूहात बनता है Child Abuse बच्चे के लिए। ड्रग एडिक्शन ये बहुत बड़ा काज है, आपने टीवी पे देखा ही होगा सीरियल्स में या मूवीज़ में, जब एक इंसान शराब पीता है तो बाद में वो किस तरह एक्ट करता है अपनी फैमिली से, वो बच्चों को मारता है, औरतों को मारता है घर में, ये भी एक वजूहात है Child Abuse का। अब बात करेंगे constitutional provision to safeguard children. हमारा जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है इसमें कौन से प्रोविजन है related to protection of rights of children. कल भी हमने बहुत सारे सेक्शंस डिस्कस करे हैं, तो आज भी देखेंगे यहाँ पे जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो लेजिस्लेचर को एम्पावर करता है to make laws regarding safeguard rights of children. अगर हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करेंगे, यहाँ पे कुछ सेक्शंस है, section 14, 15, 19, 1, 21 A, 24, 39 E. All these sections deals with the protection, security and well-being for all people including children. यहाँ पे सेक्शन जो है, सभी सेक्शंस डील करते हैं for protection, security and wellbeing for all people. इसमें बच्चे भी आते हैं, औरतें भी आते हैं और मर्द भी आते हैं। जो ये सेक्शंस है ये प्रोटेक्ट कर रहे हैं राइट्स ऑफ ऑल पीपल। अगर हम यहाँ पे बात करेंगे government initiatives regarding the protection of child rights, कल भी हमने इसको डिस्कस किया है, NCPCR, National Commission for Protection of Child Rights, established in 2007 for the protection of child rights. तो हिंदुस्तान में एक बॉडी है बच्चों के लिए जिसको हम कहते हैं National Commission for Protection of Child Rights. 2007 में ये एस्टैब्लिश हुई है। इस कमीशन का जो गोल है that's protection of child rights. इसके अलावा और एक इनिशिएटिव है सरकार का ICPS, Integrated Child Protection Scheme. इस स्कीम को लॉन्च कब किया गया है? 2009 में। इस स्कीम का जो एम है that's to provide care, good environment to children. Government schemes में हमने ये ऑलरेडी डिस्कस किया है। राइट टू एजुकेशन एक्ट 2002, ये भी बच्चों के लिए है। It provides free and compulsory education to children up to 14 years of age. इसके अलावा और एक एक्ट है जिसको हम कहते हैं POCSO Act 2012। ये एक्ट क्या है? इस एक्ट के तहत चिल्ड्रन को प्रोटेक्ट किया जाता है from sexual harassment. POCSO means protection of children from sexual offences. तो इसी के रिलेटेड यहाँ पे और एक चीज़ है POCSO ई बॉक्स। ये POCSO ई बॉक्स क्या है? अगर एक चाइल्ड के साथ किसी भी जगह पे गलत हो रहा है, जो ये POCSO ई बॉक्स है ये एक ऑनलाइन कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम है जहाँ पे हम कंप्लेंट डाल सकते हैं online regarding sexual offence against children. Beti Bachao Beti Padhao ये भी एक इनिशिएटिव है गवर्नमेंट का। तो ये थे कुछ important government initiatives as well as constitutional provisions जो इंश्योर करते हैं protection, safety, security of children. तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Child labour. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.